शिप्पुरी में बीते कुछ दिन पहले एक समदाय विसेश के युवक को एक हिंदू युवती के साथ बजरंग दल के कारिकरताओं के दौरा फिजिकल थाना छेतर के एक होटल से पकड़ कर सिटी कोत वाली थाना पुलिस को सुपुर्द कर युवक पर कारेवाही की मांग क उस वक्त गहमा गहमी का भी महौल बना था लेकिन अब इसी मामले में सिटी कोत वाली थाना पुलिस ने सिप्पुरी मेडिकल कॉलेज में पैरा मेडिकल स्टाफ में अध्यनरत युवक को सांती भंग करने के आरोप में मेडिकल कॉलेज से गिरफतार कर उसे जेल भेज दि इसने परवेज को मेडिकल कॉलेज से गिरफतार कर उसके खिलाब 159 की कारेवाही कर उसे SDM नियायाले में पेस किया SDM नियायाले में उसकी जमानत निरस्ट कर उसे जेल भेज दिया गया है गौर तलबे की अब्दूल परवेज खान को 20 अगस्त को बजरंग दल के कारेकरताओं ने एक लड़की के साथ में खिन्नी नाके पर इस्थित एक होटल के कमरे में आपति जनक इस्थिती में पकड़ा था उस समय कोतवाली में कारेवाही को लेकर पुलिस और बजरंग दल कारेकरताओं की बीच काफी नोग जोग भी हुई थी इस पूरे मामले में सिटी कोतवाली थाना प्रभारी का कहना है कि परवेज के खिलाब सांती भंकी शिकायत प्राप्त हुई थी उसी शिकायत के आधार पर परवेज को गिरफतार कर SDM नियायाले में पेस किया गया था SDM नियायाले ने उसकी जमानत निरस्त करते हुए उसे जेल भेज दिया